Welcome है फ्रेंड्स हमारे YouTube channel R K nursing academy में। फ्रेंड्स, NURSING की तैयारी कर रहे जो छात्र हैं उनके लिए बहुत ही खुशी की बात है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने एक और वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया है, जो कि यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू जारी हुई है। यूपी ट्रिपल एस सी, ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू ये नोटिफिकेशन जारी किया गया फ्रेंड्स, जो कि वैकेंसी की संख्या कुछ कम भी नहीं है, एक हज़ार प्लस वैकेंसी है फ्रेंड्स, एक हज़ार प्लस वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। लेकिन फ्रेंड्स इसमें वही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे जिन्होंने पेट दे चुके हैं, ठीक है, जो पेट क्वालिफाई कर चुके हैं, ठीक है, जो पेट एग्जाम क्वालिफाई कर चुके हैं, इसमें केवल वही अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग जानते हैं कि अभी हाल ही में सी एच ओ की वैकेंसी निकली है, लेकिन सी एच ओ में केवल बी एस सी NURSING वाले ही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। जो सी एच ओ की वैकेंसी है इसमें केवल बी एस सी NURSING और पोस्ट बी एस सी NURSING के ही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और फ्रेंड्स ये वैकेंसी इसमें एग्जाम नहीं होगा सी एच ओ के वैकेंसी में, ये डायरेक्ट वैकेंसी है, ठीक है। और इसके बाद जस्ट अभी दो चार दिन बाद ही, देखिए दो चार दिन पहले ही वो वैकेंसी निकली थी और उसके जस्ट दिन बाद तुरंत ये एक हज़ार वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया है। और फ्रेंड्स ये फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक की वैकेंसी है, ठीक है। ये जो वैकेंसी निकली है यहाँ पे आप देख लें कि फार्मा, देखिए न्यू वैकेंसी है फ्रेंड्स, ये एक तारीख को नोटिफिकेशन जारी किया गया है, एक दो दो हज़ार चार को, ठीक है। ये विज्ञापन संख्या दी गई है यहाँ पे, ठीक है, परीक्षा दो हज़ार चौबीस, ठीक है। ये आयुर्वेदिक की फ्रेंड परीक्षा है, मुख्य परीक्षा है, ठीक है, क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा तो आपका जो पेट एग्जाम है वो तो हो ही चुका है। जिन्होंने पेट दिया है उनके लिए फ्रेंड्स ये सुनहरा अवसर है कि एक हज़ार प्लस वैकेंसी है, आयुर्वेदिक फार्मा, फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक की वैकेंसी है। तो फ्रेंड्स आगे हम इसे पूरी अच्छे से जानकारी आगे हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। तो बने रहें वीडियो में लास्ट तक। तो देख लीजिए फ्रेंड्स ये कब फॉर्म स्टार्ट होगा, ठीक है, जो एप्लीकेशन इसकी बिगिन जो डेट है फ्रेंड्स ये आपकी बारह दो दो हज़ार चौबीस, ठीक है, बारह तारीख से ये ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा। और इसकी जो फ्रेंड्स लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन की वो तीन तीन दो हज़ार चौबीस है, मतलब तीन मार्च दो हज़ार चौबीस है। बारह तारीख को, बारह फरवरी को इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा और तीन मार्च तक चलेगा। और friends fees payment last date भी तीन मार्च ही है। करेक्शन लास्ट डेट फ्रेंड्स ये ग्यारह तीन दो हज़ार चौबीस है, ठीक है। पहले ही इस तरह से फॉर्म भरा करें, फिल किया करें या कराया करें अगर किसी कैफ़े वगैरह से जाकर, तो करेक्शन की नौबत ही ना आए, ठीक है। तो क्योंकि करेक्शन जब कराती है सरकार तो उसके अलग से चार्ज लेती है, उस मतलब अलग से पैसे लेती है। हालांकि इसमें पैसे वाली कोई बात नहीं, पच्चीस रुपये ही ले रही है, ठीक है, आपके पच्चीस रुपये ले रही है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस।
जनरल सभी से फ्रेंड्स ये पच्चीस रुपया ही ले रही है, किसी के साथ यहाँ पे नाइंसाफ़ी नहीं हो रही फॉर्म अप्लाई करते समय। जनरल से भी पच्चीस रुपया, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, ठीक है, इनसे भी पच्चीस रुपया ले रही। एससी एसटी के जो कैंडिडेट हैं उनसे भी पच्चीस रुपया और जो हैंडीकैप्ड हैं, ठीक है, उनके लिए भी पच्चीस रुपया ही चार्ज रखा गया है। और आप जानते हैं जिस तरह से भी आप अपना चाहें, जैसा भी आपको सुविधा हो, एसबीआई से, एसबीआई के थ्रू आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से आप चालान के माध्यम से भी फीस सबमिट कर सकते हैं जाके, ठीक है, या फिर किसी कैफ़े के माध्यम से आप अपना घर पे खुद भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये सारी डिटेल ये जो रही आपकी जानकारी के लिए कि कब से फॉर्म स्टार्ट होंगे और कब लास्ट डेट है, तो ये तो आपने देख लिया। अब यहाँ पे हम आगे चलते हैं कि देखते हैं फ्रेंड्स कि देखिए ये UP triple S C pharmaceutical notification है, ठीक है, फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक का नोटिफिकेशन है फ्रेंड्स। एज लिमिट देख लें यहाँ पे फ्रेंड्स, ये एक चार दो हज़ार चौबीस है। अब यहाँ पे मिनिमम एज देखिए फ्रेंड्स अठारह है और मैक्सिमम चालीस साल है, ठीक है। Age relaxation extra as per UP triple S C UP pharmaceutical Ayurvedic recruitment advertise number जो है ये दिया गया आपका, ठीक है, जीरो एक दो हज़ार चौबीस। इस रूल के अनुसार आपका वो जो छूट दी जाएगी एज रिलैक्सेशन में, तो वो तो फ्रेंड्स आगे बात होगी। अभी यहाँ पे देख लें कि यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक पोस्ट कितनी है, एक हज़ार दो, ठीक है, एक हज़ार दो। और यहाँ पे एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया है ये देखिए फ्रेंड्स कि UP triple S C PET दो हज़ार तेईस स्कोर कार्ड, ठीक है, आपका 2023 का स्कोर कार्ड यहाँ पे आपका लगेगा, ठीक है। जो मतलब पेट क्वालिफाई कर चुके हैं ये केवल वही अप्लाई कर पाएंगे फ्रेंड्स। टेन प्लस टू, ठीक है, जो पहले टेन प्लस टू इंटरमीडिएट, तो और यहाँ पे एग्जाम किसके साथ है, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ। जिन्होंने बायोलॉजी और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट सब्जेक्ट के साथ पास किया है वो फ्रेंड्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। कुछ ज़्यादा यहाँ पे क्राइटेरिया नहीं रखा है। और यहाँ पे या फिर डिप्लोमा इन फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक, ठीक है, diploma in pharmaceutical Ayurvedic and registration होना चाहिए इन काउंसिल। मोर डिटेल के लिए फ्रेंड्स या नोटिफिकेशन अभी डाउनलोड नहीं हो रहा है, ठीक है, जो नोटिफिकेशन जारी किया गया उसमें वो अभी डाउनलोड नहीं हुआ है, इस वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। हालांकि जो डिटेल है फ्रेंड्स यही है, जो थोड़ा बहुत डिटेल होगा जैसे ही नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, ठीक है, जो क्योंकि अभी पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो पा रही है, तो हम आगे आपको पूरी जानकारी और भी देंगे। हालांकि जो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है फ्रेंड्स ये है कि आपको मतलब पेट पास होना चाहिए, ठीक है, जो पेट है वो आप क्लियर कर चुके हों और टेन प्लस टू हो, उसके साथ में बायोलॉजी और मैथमेटिक्स से आप इंटर किए हो, फिर डिप्लोमा या फिर क्या कहते हैं कि फार्मास्यूटिकल से आयुर्वेदिक हो और इसमें रजिस्टर होना चाहिए। तो यहाँ पे यहाँ पे देख लें फ्रेंड्स कि किसके लिए कितनी वैकेंसी है। तो देखिए जनरल कैटेगरी के लिए फार्मास्यूटिकल की चार सौ अड़तालीस वैकेंसी है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए सौ पोस्ट हैं और ओबीसी के लिए एक सौ छब्बीस हैं। एससी एससी कैटेगरी से जो आते हैं कैंडिडेट उनके लिए दो सौ इक्यानवे हैं और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए सैंतीस पोस्ट हैं। तो फ्रेंड्स ये टोटल आपकी एक हज़ार दो वैकेंसी निकली हुई है, आपकी फार्मास्यूटिकल आयुर्वेदिक की वैकेंसी निकली है। और जो भी कैंडिडेट हैं फ्रेंड्स आयुर्वेदिक से अगर डिप्लोमा किया है तो उनके लिए सुनहरा अवसर है। जिन्होंने आयुर्वेदिक से डिप्लोमा किया हुआ है उनके लिए बिल्कुल ही सुनहरा अवसर है, ठीक है। एक हज़ार प्लस वैकेंसी है, बहुत वैकेंसी है। तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए मन लगाकर। और फ्रेंड्स सभी को पता है किस तरह अप्लाई करना है, अप्लाई करने की प्रक्रिया सभी को पता है। तो how to fill, कैसे अप्लाई करते हैं, तो UP triple C pharmaceutical Ayurvedic recruitment online form 2024, ठीक है। ये आपका देखिए एडवर्टाइजमेंट नंबर है फ्रेंड्स, ठीक है। आप इनके साइट में भी जाकर देख सकते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी के साइट में जाकर भी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। आपको किस तरह अप्लाई करना है सभी को पता है फ्रेंड्स की देखिए यहाँ पे मैंने पहले ही बताया कि पेट स्कोर, ठीक है, आपका जो पेट है वो क्वालिफाई होना चाहिए, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, पेट का रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, date of birth, gender, domicile and category, ठीक है, किस कैटेगरी से हैं आप, ये चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। इतनी चीज़ें पहले भी आप अच्छे से समझ लें तभी आप अगर अप्लाई करने जा रहे हो तो यहाँ पे देखिए जो पेट का आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए आपका, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, ठीक है, डोमिसाइल और कैटेगरी, कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, किस कैटेगरी में आते हैं। सेकंड में फ्रेंड्स क्या है कि ओटीपी नंबर आएगा। तो ये तो फ्रेंड्स सभी बात की बातें हैं, आप जब जाएंगे आपको सभी को पता होगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे। कुछ खास डॉक्यूमेंट नहीं है, पच्चीस रुपये आपकी फ़ीस लग रही है, वही डॉक्यूमेंट जो हमेशा आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, ठीक है, वही चीज़ें सब लगेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देख ही चुके हैं, तो सेम वही है, एक फ़ोटो, साइन, आईडी प्रूफ वगैरह सब कुछ सेम ही रहेगा फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स आप अच्छे से अप्लाई करें एंड बेस्ट ऑफ लक।